आज की इस वीडियो लेक्चर में हम जॉग्रफी से संबंदित कुछ महत्पून और exam-oriented questions आपके साथ डिसकस करेंगे जो कि हमारे आने वाले सभी exams के point of view से काफी महत्पून है सभी questions आपको Hindi और English दोनु लेंग्विजम आपियर होंगे और इनकी PDF के लिए आप हमारे टेलिग्राम ग्रूप को जोईन कर सकते हैं जिसका link description box में दिया हुआ है शुरू करते हैं आज का पहला प्रस्न दोस्तो आज का पहला प्रस्न है The forests which act as barriers against cyclones are तो वह बन जो चक्रवातकों के और रुदकों का कारी करते हैं उन्हें क्या कहा जाता है तो दोस्तो मैंग्रूव फोरेस्ट जो है वो चक्रवातकों के और रुदकों के तरह एक्ट करते हैं दोस्तो मैंग्रूव फोरेस्ट में जो पेड़ होते हैं उनकी जड़ जो होती है बहुत गहरी और फैली हुई होती है तो जब cyclone इन से टकराता है इन पेड़ पदू से टकराता है तो cyclone की speed जो है वो slow जाती है तो इसलिए इनको कहा जाता है barrier against cyclones इसका right answer क्या हो जाएगा mangrove forest अगला प्रसन है the longitudes of mainland of India extends between बहुत important question है भारत की मुख्य भूमी का देशांतर जो है वो 68 degree 7 पूर्व और 97 degree 25 पूर्व के बीच में फैला हुआ है तो option number A 68 degree 7 east and 97 degree 25 east is right answer तो इंडिया का longitude आपको याद रखना है अगला प्रसन है as the river enters the plain it twists and turns forming large bands known as तो जब नदी जो है मैदानी चेत्र में पुर्वेश करती है तो यह मोड़दार मार्ग पर बहने लगती है तो उस मोड़दार मार्ग को क्या कहा जाता है उसे कहा जाता है मेंडर्स या फिर विसर्प दोस्तो जब रीबर जो है महाखड है गौर्ज मतलब होता है दोस्तों तंग घाटी या फिर नेरो वैली जिसके बीच में कोई रीवर बहती है ठीक तो काली गंट की गौर्ज जो है वह दुनिया की सबसे डीपेस्ट गौर्ज है जो कि नैपाल में प्रेजेंट है और गौर्ज दोस्तों ये होती है arrange the given mountain ranges from north to south in direction तो दिये गए परवस रेणियों को उत्तर से दक्षड की दिसा में व्योस्तित कीजिए कारा कुरम, लद्दाग, जांसकर और पीर पंजाल दोस्तों सबसे उत्तर में है कारा कुरम रेंज, उसके बाद है लद्दाग रेंज, उसके बाद है जांसकर रेंज, देन उसके बाद है पीर पंजाल रेंज, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, 1, 2, 3, 4, दोस्तों इस question में by default ये sequence में दिये हुए हैं, लेकिन exam में इनको jumbled format दे सकता है, इसलिए आप इनका sequence याद रखिये, और पीर पंजाल के बाद आती है दोस्तों धौलधार रें तो जो स्तनपाई यानि कि जो mammals होते हैं, वो environmental change के लिए most sensitive होते हैं, यानि कि परियावरण के परिवर्तन का सबसे अधिक impact जो है वो mammals या फिर स्तनपाई प्राणियों के उपर पड़ता है अगला प्रस नहीं है दोस्तों, evergreen type forests are found in, तो सदा बाहर किश्म के 1 जो है, वो कहां पाए जाते हैं, तो monsoon climatic area यानि मानसूनी जलवाईवी छेत्र में सदा बाहर किश्म के जो forest होते हैं, evergreen type forest पाए जाते हैं So, option number D, monsoon climatic area is right answer In a solar or lunar eclipse, the region of earth shadow is divided into, बहुत ही important question है, इसको ध्यान में रखिएगा सूरिय या चंदरगरहन में जो पिर्थिभी की चाया होती है, अर्थ की shadow होती है, वो कितने भाग में विवाजित हो जाती है तो चंदरगरहन या पिसूरिगरहन में अर्थ की shadow जो है दोस्तों, वो तीन भाग में विवाजित हो जाती है इन तीन भागों का नाम है अंब्रा, ठीक है, अंब्रा, पैनंब्रा और एंटंब्रा जो अंब्रा होता है, वो innermost और darkest पार्ट होता है, जो पैनंब्रा होता है, दोस्तों, वो only a portion, जो outer पार्ट होता है, ठीक है जो की block होता है, outer पार्ट को हम पैनंब्रा बोलते हैं, और अंब्रा के पीछे का, जो light shadow पार्ट होता है, उसको एंटंब्रा कहा जाता है तो इसका right answer क्या हो जाएगा, three parts तो पटकाई की पहाडियां किन परवत स्रंखलाओं से संबंदिध है तो इसका right answer क्या हो जाएगा, option number B पूरवांचल range, पटकाई hills आती है, पूरवांचल range के अंतरगत, बहुत ही important question है October and November month give more rainfall to, तो October और November के महनु में कहाँ पर सरवाधिक बरसा होती है तो भारत के पूरवी तट पर, यानि कि जो हमारा कोरोमंडल तट है, इंडिया का सबसे पूरवी कोस्ट जो है, वो कोरोमंडल कोस्ट है और कोरोमंडल कोस्ट में सबसे, October और November में सबसे अधिक rainfall होती है option number 10 का right answer दोस्तो अगला प्रस्ण है, contours are the lines which are drawn joining places having तो समोच्च रेखाएं, जिनको कि English में contours बोलाता है, कैसे स्थानों को मिलाते हुए खीची जाती है तो contours ऐसी line होती है, जो equal height from mean sea level, यानि कि समुद्र तल से समान उचाएं वाले स्थानों को मिलाते हुए जो रेखा खीची जाती है उसे contours या फिर समोच्च रेखाएं कहा जाता है जहां से सुनिए, समुद्र तल से समान उचाएं वाले जो छेत्र होते हैं, उनको मिलाने वाली जो रेखाएं होती हैं, उन्हें contours कहा जाता है option number C is right answer ecosystem consists of, तो पारिष्टिकी तंत्र जो ecosystem है, वो किस से मिलकर बनता है तो दोस्तों यह है a biotic community and its non-living elements, यानि कि एक जीवित समुदाई, एक जीविय समुदाई और उसके जो निर्जीव घटक होते हैं, उसके जो non-living elements होते हैं, इन दोनों को मिलाकर जो है, वो पारिष्टिकी तंत्र या फिर ecosystem का निर्मान होता है option number A इसका सही answer है which national park in Nepal is a continuation of India's Walmi की national park, तो नेपाल का कौन सा राश्टी उध्यान भारत में Walmi की राश्टी उध्यान की निरंतरता है, तो भारत में इसे Walmi की national park के रूप में जाना जाता है और इसी का continuation आगे नेपाल में दोस्तों, उसको चितवन national park या फिर चितवन राश्टी उध्यान की नाम से जाना जाता है यह बहुत ही important question है, previous year के काफी सारे exam में पूछा जा चुका है तो इसका right answer क्या हो जाएगा, option number A, चितवन national park तो इस CDS के exam में पूछा गया question है, ला निना परसांत महासागर पर किस प्रकार का प्रवाव डालता है तो ला निना क्या करता है दोस्तों, यह परसांत महासागर का जो तापमान है या उसका जल का जो temperature है उसको down कर देता है cool down the temperature of water, option number B is right answer name the history on the border of India and Pakistan, तो भारत और पाकिस्तान की सीमा पर history का नाम बताईए दोस्तों, इसका नाम है सर क्रीक, ठीक है, भारत और पाकिस्तान की सीमा पर जो history present है उसको सर क्रीक बोला जाता है option number 20 का right answer है तो दोस्तों ये थे हमारे आज के प्रश्न, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो kindly हमारे चैनल को subscribe कर दीजिए और वीडियोस को अधिक से अधिक share कर दीजिए ताकि ये अधिक से अधिक लोगों के पास पहुँचे और सब को इसका फायदा हो और दोस्तों जितने भी लोग वीडियो को देख रहे हो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना आपका लाइक में motivation देता है थैंक यू, जैहिन, जै भारत, have a good day